सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल study City GK को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study city GK के अंदर। दोस्तों आज हम करेंगे हरियाणा पटवारी से संबंधित प्रश्न और इसका है आज हम पार्ट करेंगे फर्स्ट। इससे related दोस्तों हरियाणा पटवारी से related काफ़ी पार्ट हम आपको करवाने वाले हैं, ठीक है। सारी चीज़ें एक एक चीज़ आपको हम बताएंगे, हर प्रकार के आपको वीडियो बताएंगे यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर आज हम क्या पढ़ेंगे, आज अब हम क्या पढ़ने वाले हैं दोस्तों उसके बारे में आज चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों कि विश्व स्तर पर जो भूमि माप की जो इकाइयाँ होती हैं, क्या-क्या इकाइयाँ होती हैं और उनको दोस्तों भारत के अंदर किस स्तर पर, हरियाणा की हम बात बाद में करेंगे, अलग वीडियो के अंदर हरियाणा की बात करेंगे। आज सिर्फ हम विश्व वैश्विक स्तर पर कैसे बोला जाता है इनको और भारत के अंदर कैसे जाना जाता है, ये बातें करेंगे। क्योंकि दोस्तों आपने देखा है कांस्टेबल के एग्जाम में कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आए हैं, विश्व स्तर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, भारत के कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, हरियाणा का नहीं पूछा गया। तो ज़रूरी है कि हम ये भी चीज़ें कर लें क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चंस आपका बन सकता है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पर वैश्विक स्तर पर जो भूमि माप की इकाइयाँ होती हैं वो क्या-क्या होती हैं। दोस्तों देखो, विश्व स्तर पर जो है वो स्क्वायर फुट को जाना जाता है, स्क्वायर यार्ड को जाना जाता है, एकड़ को जाना जाता है, हेक्टेयर को जाना जाता है, ठीक है। अब भारत की बात करें तो भारत में भी इन चीज़ों को जाना जाता है, ठीक है, लेकिन वैश्विक स्तर पर ज़्यादा जाना जाता है। भारत में होती हैं ये यूज, लेकिन वैश्विक स्तर पर इनका यूज होता है, ठीक है। पूर्वी भारत में क्या-क्या यूज होते हैं, जैसे धुर है, कट्टा है, छातक है और लेचा है। दोस्तों इनके बारे में भी सेपरेट वीडियो आएगी कि क्या-क्या चीज़ होती है, क्या कुछ होता है, इनके बारे में भी चर्चा करेंगे। अब सिर्फ आप इन नामों को याद रखें कि ये क्या-क्या होते हैं। अब उत्तर और पश्चिमी भारत, उत्तर और पश्चिम भारत की बात करें, ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इसी में अपना हरियाणा भी आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है क्या-क्या होता है, बीघा होता है, हरियाणा में आता है ये, ठीक है, और गज भी होता है हरियाणा में, बिस्वा, किला, कैनाल, घुमाओ, सरसाई, मरला, ठीक है, काफ़ी नाम सुने होंगे आपने। और दक्षिण भारत की बात करें तो दोस्तों ये है एनकनम, ठीक है, गुंठा, कुंचम, ग्राउंड और सेंट। दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं काफ़ी एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। वो भी क्वेश्चंस हम आपको बताएंगे एक सेपरेट वीडियो के अंदर, एमसीक्यू क्वेश्चंस लेके आएंगे कि क्या-क्या क्वेश्चंस आज तक बने हैं इनसे, ठीक है। तो चलते हैं आगे, आगे बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर वैश्विक स्तर की जो इकाइयाँ थी उनसे related सबसे आम इकाइयों में से एक है स्क्वायर फुट। स्क्वायर फुट सबसे ज़्यादा आम यूज होता है, ठीक है, जो स्क्वायर यार्ड का जीरो पॉइंट ग्यारह के बराबर होता है, ठीक है दोस्तों, जीरो पॉइंट एक एक के बराबर होता है ये। और भारत में रियल स्टेट नियमों के तहत डेवलपर्स को एरिया के बारे में स्क्वायर फुट के जरिए ही नोटिफाई, नोटिफाई करना पड़ता है, ठीक है। तो स्क्वायर फुट के द्वारा ही सारी चीज़ें यूज होती हैं, सारी चीज़ें बताई जाती हैं। स्क्वायर यार्ड की बात करें तो ये हो जाएगा एक वर्ग फुट से बड़ा होता है, एक वर्ग यार्ड नौ वर्ग फुट से बनता है, ये भी आप याद रख लें।
कि एक वर्ग जो यार्ड है वो नौ वर्ग फुट से बनता है, ठीक है। और बात करते हैं स्क्वायर मीटर की। स्क्वायर मीटर जो है दोस्तों दस पॉइंट सात छः वर्ग फुट से बनता है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखें, दस पॉइंट सात छः वर्ग फुट से ये बनता है एक स्क्वायर मीटर। और एक वर्ग मीटर जो है वह भी भारत में लागू एक सामान्य भूमि मापन की इकाई है। अब बात करते हैं एकड़ की। एकड़ जो है दोस्तों, ये एक एकड़ जो होता है, ठीक है, वह तैंतालीस हजार पाँच सौ साठ स्क्वायर फुट होता है। आगे बात करते हैं हेक्टर की। तो हेक्टर जो होता है, एक हेक्टर जो होता है एक लाख सात हजार छः सौ उनतालीस वर्ग फुट के बराबर होता है, ठीक है। चलते हैं आगे। आगे यहाँ पर हम बात कर लेते हैं उत्तर और पश्चिमी भारत के अंदर जो भूमि माप की इकाइयाँ हैं वो क्या-क्या हैं। दोस्तों ये है बीघा, ठीक है, हमने शुरुआत में भी पढ़ा था। बीघा जो है यह जो इकाई है दोस्तों बड़े स्तर पर यूज की जाती है, बहुत ज़्यादा यूज होता है इसका, लेकिन ये अलग-अलग जो है इसके माप होती हैं हर जगह, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग माप होती हैं। जैसे असम के अंदर बात करें तो असम के अंदर चौदह हज़ार चार सौ स्क्वायर फुट का एक बीघा माना जाता है, ठीक है। बिहार के अंदर बात करें तो सत्ताईस हज़ार दो सौ बीस वर्ग फुट का एक बीघा माना जाता है। गुजरात की बात करें तो गुजरात के अंदर सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस वर्ग का एक बीघा जो है वो माना जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट जो शब्द है दोस्तों वो है गज, ठीक है। नेक्स्ट इकाई है गज। अब गज जो है दोस्तों भारत के उत्तरी हिस्से में आमतौर पर इस्तेमाल होने वाला एक गज जो है वो किसके बराबर होता है, नौ वर्ग फुट होता है दोस्तों। एक गज जो है वो नौ वर्ग फुट होता है या एक गज तीन फुट का होता है, ये भी आपको मालूम होगा, ठीक है। अब दोस्तों ये जो गज है वो चीज़ें सारी जो है हम अलग से डिस्कस करेंगे कि गज कितना क्या होता है, क्या फुट होते हैं, वो अलग से देखेंगे। अब सिर्फ हम ये देखेंगे क्या शब्द है और कहाँ कहाँ यूज होता है। गज जो है दोस्तों वो किन राज्यों के अंदर यूज होता है, दिल्ली के अंदर यूज होता है, पंजाब और हरियाणा के अंदर यूज होता है। बिस्वा की बात करें तो दोस्तों बिस्वा जो है वो यूज आपका होता है यूपी के अंदर, पंजाब के अंदर, हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल के अंदर वो चीज़ें यूज होती हैं आपकी, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे दोस्तों अब भी हम उत्तर और पश्चिम भारत की ही बात कर रहे हैं। अब किला जो होता है दोस्तों, ठीक है, किला की बात करें तो दोस्तों किला जो शब्द है वो कहाँ यूज होता है, कहाँ पर इस इकाई का यूज किए जाते हैं भूमि मापन के लिए, ये यूज होता है दोस्तों पंजाब और हरियाणा के अंदर, ठीक है, ये याद रखिए। कैनाल की बात करें दोस्तों, कैनाल जो है, ठीक है, ये आपका होता है हरियाणा, हिमाचल, जम्मू कश्मीर और पंजाब आदि में इसका यूज होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पर है घुमाव, ठीक है, ये भी उत्तर और पश्चिम भारत के अंदर यूज होते हैं। घुमाव की बात करें तो दोस्तों ये जो घुमाव है ये आपका हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और पंजाब में यूज होता है, ठीक है। अब दोस्तों सरसई की बात करें तो सरसई जो है ये पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में यूज होता है, ठीक है। मरला की बात करें तो मरला जो है दोस्तों ये पंजाब और हरियाणा में यूज होता है। तो आप ये चीजें याद रखेंगे, ठीक है।
आगे चलते हैं। आगे दोस्तों पूर्वी भारत में भूमि मापन की इकाई, दोस्तों ये भी पढ़ लेते हैं, हो सकता है यहाँ से क्वेश्चंस बन जाए आपका, ठीक है, तो कैसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो हम पढ़ लेते हैं। धुर, धुर जो है दोस्तों, ये जो है धुर में विभिन्न साइज होते हैं, ठीक है, यह निर्भर करता है कि यह किस राज्य में इस्तेमाल हो रहा है। बिहार में अड़सठ स्क्वायर फुट के बराबर होता है, त्रिपुरा में ये तीन पॉइंट छः स्क्वायर फुट के बराबर होता है। तो दोस्तों जैसे बिग्गा था उसी प्रकार से धुर का भी कोई शिखर नहीं है, ये भी अलग-अलग बदलती रहती है इसकी वैल्यू। लेकिन ये यूज कहाँ कहाँ पर होता है, यूपी में होता है, बिहार में होता है, झारखंड में होता है, त्रिपुरा में होता है, ठीक है। अब बात करते हैं कट्टा की, तो कट्टा जो है, कट्टा की जो, कट्टा की भी विभिन्न वैल्यू होती है दोस्तों, ठीक है, और ये 600 से लेकर 2800 स्क्वायर फुट तक इसकी वैल्यूज होती हैं। एक स्टैंडर्ड स्क्वायर फुट जो है दोस्तों, ठीक है, वो 719 वर्ग फुट है, ठीक है। अब दोस्तों ये जो है कट्टा कहाँ कहाँ यूज होता है, ये इकाई ये असम में, बंगाल में, बिहार में और एमपी में इसका यूज किया जाता है। आगे चलते हैं, आगे भी हम पूर्वी भारत की ही मापन इकाइयों की बात कर रहे हैं। तो छातक, छातक जो है दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में यूज होता है, ठीक है। लेचा जो है, लेचा यूज होता है असम के अंदर, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं, आगे है दक्षिण भारत की मापन इकाई। तो दोस्तों दक्षिण भारत की जो मापन इकाई है वो आपकी हो जाएगी, यहाँ पर पहली इकाई जो है अनकनम, ठीक है, अंकनम, अंकनम, ठीक है, अंकनम जो है दोस्तों ये इकाई हो जाएगी। और ये कहाँ यूज होती है, ये आपकी जो है आपको मैं बता दूं ये बहत्तर वर्ग फुट के बराबर होता है, ठीक है, और ये आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में यूज होता है। गुंठा की बात करें तो दोस्तों गुंठा की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में यूज होता है। कुंचम, ठीक है, कुंचम जो है दोस्तों ये कुंचम जो है आंध्र प्रदेश में यूज होता है, ठीक है। ग्राउंड की बात करें तो ग्राउंड तमिलनाडु में यूज होता है। आगे चलते हैं, आगे दक्षिण भारत की ही इकाई है ये भी सेंट। सेंट जो है दोस्तों ये कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के अंदर यूज होता है, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से हम इनको याद कर लेंगे और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी एग्जामों में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से जो पूछे जाते हैं ज़्यादातर क्वेश्चंस वो किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनसे। दोस्तों देखो भारत में आम वैश्विक भूमि मापन की इकाई, तो भारत में जो भारत के अंदर वैश्विक स्तर की जो भूमि मापन की इकाई है वो क्या-क्या है, जैसे एकड़ है, स्क्वायर फुट है, स्क्वायर मीटर है, स्क्वायर यार्ड है और हेक्टेयर, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं दोस्तों। भारत में स्थानीय भूमि मापन की इकाई की बात करें तो दोस्तों बिग्गा, धुर, छातक, गज इत्यादि जो है वो यूज होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।